तो गाइस हाल ही में एमंग उस ने ट्विटर पर एक ट्विट किया है उनके न्यू अपडेट को लिखर तो आज की इस वीटे में उसको डिसकस करने वाला हूँ और 4G के न्यू ट्रेलर के उपर अब हम बात करेंगे और यह एक और गेमिंग न्यूस का पार्ट होने वाला है तो गाइस प्रीज मश्ट इस वीडियो को अठे तक लिखना आपको न्यू गेमिंग न्यूस अन्यू को मिलने वाली है वीडियो बहुत चोटे होने वाले है लिकार नहीं पूलो इन्फॉमेट होने माले है तो तो गाइज ये ट्वीटर का जो ट्विट है आप देख सकते हो तो इसमें तीन चीजे बताई है तो पहले चीज़ है लिखी गई है 15प्लेयर लोभी मतलब हमको लोभी के अंदर पहले 10 प्ले लिए दिखने के लिए मिलते थे उसकी जगब हमको लोबी के अंदर 15 प्लेइर दिखने के लिए मिलेंगे और हो सकता उसके अंदर 3-4 ूपपोस्टर भी हो और नेक्स चीज जो ऊसमें लिकी है वह या है कि न्यू प्लेइर ऐकालर मतलब करेंटली में या आर्टी Hence q colour को चेंज करेंगे और गेम के अंदर कुछ minor begs hoते हैं उनको fix करेंगे और कुछ छोटे अइम्पूप्रूमेंट्स होते हैं वह उनको fix करेंगे ठीक है यह थो Among Us का Twitter जो मैं आपको explain कर दिया है चलते हैं हमारी next news के अंदर कुछ दिन पहले Encore Games ने 4G के new trailer को release करा है उसके अंदर उनोंने TDM को announce कर दिया है और TDM यह game जो है new update उनोंने इनकी release date तो नहीं बताए लेकिन इसका जो first beta होगा वो June के अंदर आएगा मतलब इसके अंदर ने को game ही launch करना था लेकिन यह first beta लाएंगे और उसके अंदर उसका gameplay भी मालूम पढ़ जाएगा और उसके बाद इसकी release date भी announce हो जाएगी मतलब इन्होंने अब इतना wait करा है तो शायद कुछ अच्छा ही करा होगा और पेले रेन campaign mode launch कर रहा था जूचता successful नहीं रहा लेकिन अब 3dm है इसके अंदर गंज भी है आपने पूरा trailer नहीं देखा तो link डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक आउट जरूर से कर लेना ठीक है और इस वीडियो का next part ने gaming news का next part में कल ढाल दूंगा इसके अंदर में Apex Legends से लेकर कुछ बहुत सारे अपडेट्स हैं जो मैं आपको क्लियर करूंगा ठीक है और थैंक्यू आपने वीडियो देखी प्लीज सब्सक्राइब कर देना make sure प्लीज सब्सक्राइब इस चेनल सार अपडेटेट हो चुके होंगे तो गाइस थैंक्स पर वचिंग इस वीडियो मेट इन एक्स्ट वीडियो बाई बाई